कि नौस्ते हैं अचार जी मैं आपके काफे सारे यूटूब लेक्टेंख देखे या सेशन देखे ये तो जो आप चेतना की जो बात करते हो अगर आपकी कोशिश है अगर कामना करते या एक हईपात्राटीकल सिट्वेशन देखते हैं माननलो सारे लोगों की चेतना सबसे उचे सतर पर पहुच गये अगर ऐसे दुनिया की कलपना करे तो आपको लगता है कोई प्राब्लम्स रहेगी इशूस रहेगी कि उस दुनिया की समस्याइं जानना चाहते हैं जो उची चेतना की होगी पहली बात तो कलपना करनी है उची चेतना की दुनिया की कहां से वो कलपना करनी है जहां हम बैठे हुए हैं अपनी वर्तमान निचली चेतना पर वहां बैठ करके आप किसी उची चीज की क्या गलपना करोगे जिस तल का व्यक्ति होता है न उसकी उची से उची कलपना भी उसी तल की होती है एक कुटा है मान लीजिए उसके लिए उची से उची बात क्या हो सकती है क्या हो सकती है बारिश होगी तो हड्डियां बरसेंगी हम कल्पना की प्रक्रते को समझ नहीं रहे हैं मैं केंद्र में होता है उसके चारों और चेतना का महौल निर्मित होता है वो महौल जहां मैं है माने जहां आपने अस्तितों का खूटा गाड़ रखा है उसे बहुत दूर नहीं जा सकता आप किसी पशु को खूटे से बान देते हैं वो कितनी दूर जा पाता उस खूटे से तो मैं अहम भाव क्या है खूटा कहां गाड़ दिया आपने वो आपके हाथ में होता है कहां गाड़ना है अब आप रस्सी कर लो लंबी कि कल्पना का मतलब है ज्यादा लंबी रस्सी बहुत लंबी रस्सी भी कर लोगे तो उड़ थोड़े ही जाओगे खूटे के इर्द गिर्द ही कहीं पर भूमोगे तो कल्पना बहुत काम नहीं आती और यह जब प्रश्ण है इससे मैं पिछले पंदरह सालों से रूबरू हो रहा हूँ कब कॉलेजों में जाता था तो पंदरह के और पहले 17 साल 18 साल 20 साल पहले वहां स्टूडेंट्स होते थे वो पूरी दुनिया बुद्ध जैसी हो गई तो दुनिया कैसे चलेगी बदाओ अच्छा आप तो बीटेक एंबीए करने के बाद सब छोड़ चाड़ के आ गए आपका पूरा बैच ही छोड़ देता अगर तो बताओ इंडस्ट्री को प्लेस्मेंट कहां से मिलते आपने गलत किया ना सब आपकी तरह शादी नहीं करें तो लोगों के वंश कैसे चलेंगे बताओ बताओ छोड़ दीजे ना एक उंची दुनिया में क्या समस्याएं आएंगी ये आप नीची दुनिया में बैठ करके कल्पित नहीं कर सकते कल्पना में गोते मारना छोड़ें आप अभी जिस दुनिया में हैं पहले उसकी कल्पनाएं पहले उसकी समस्याएं देखें नहीं समझें यह ऐसी सी बात है कि किसी के पास द्रिश्टिना हो कोई अंधा हो और कोई चिकजचक उसका उपचार कर रहा हो और वो चिकजचक कहे कि द्रिश्टि आ जाने के बाद मुझे किस किस तरह की समस्याएं होंगी मुझे यह सोच के बड़े डर लग रहा है वो यह नहीं देख रहा है कि द्रिश्टि नहीं है तो उसे कौन से समस्य आए है पहली बात दूसरी बात और ज्यादा मुलभूत बात जब उसके पास दृष्टी है ही नहीं तो क्या वो उस दुनिया की कल्पना कर सकता है जो दृष्टी आ जाने के बाद उसको मिलेगी आप कैसे कल्पना कर लोगे एक बुद्ध के मन में क्या चलता है क्रिश्णों की दुनिया कैसी होगी आप कल्पना कैसे कर लोगे बताओ मुझको क्या आप मन की मूल प्रकृति से परिचित नहीं हो क्या आप नहीं जानते कि कल्पना सिर्फ पुराने अनुभवों से आती है क्या आपके पुराने अनुभवों में क्रिश्ण सम्मिलित हैं क्या आपको क्रिश्ण से कोई पूरु परिचय या पूरु अनुभव है अगर नहीं है तो आगे कैसे कल्पना कर लोगे आप आगे कि जो भी कल्पना करते हो वो आपके पुराने अनुभवों से ही आती है और जिस चीज का आपको अनुभव नहीं है उसकी आप कोई कल्पना नहीं कर सकते यह बात आप सोचते ही नहीं हूँ हम अपने आपको बहुत होशियार समझते हैं हम सोचते मुक्ति के बाद क्या होगा वो मैं भी बैठे-बैठे कल्पना कर सकता हूँ न आप बंधन में हो मुक्ति के बाद क्या होगा आप उसी कल्पना नहीं कर सकते भई आप कल्पना करोगे भी तो मुक्ति के नाम पे किनी बंधनों की आपने कल्पना कर लियोगी और चुकि वो बंधन होंगे इसलिए आपको पसंद नहीं आएंगे तो आप मुक्ति के बाद जो होता में पसंद नहीं आया मुक्तिय में चाहिए ही नहीं कितनी गजब चाल है नहीं आपको फ्रेंच आती है यह सवाल मैं 15 साल से पूछ रहा हूं लड़कों से पूछते लेकि कलपना करना ही पाते हैं आप मुक्ति की कलपना कैसे कर ले रहे हो भाई जो चीज आपके ज्ञान में है ही नहीं आप उसकी भविश्व में कलपना कैसे कडर लोगे और इस बात आपको बहुत अजीब लगेगी इसको आप समझ जाएं तो आप मन के खेल के बच रूप होती है इसा हाँ इसी लिए ज्यानी कलपनाओं में नहीं जीता हूँ, बस यतार्थ में जीता हूँ भविष्य को लेकर के अरमान नहीं खड़े करता भविष्य के आपके उधारण के लिए अगर अतीत में गरीबी है तो भविष्य के अर्मानों में अमीरी आ जाएगी बस इतना होगा अगर अतीत में दुख है तो भविष्य की कल्पना में सुखा जाएगा सारी कल्पनाएं अतीत के खूटे से बंधी होती है इसलिए कल्पनाओं में जीना भूत वेर्थबात होती है और जो लोग कहते हैं ना मैं जी इसलिए रहाँ ताकि आगे अपने सपने साकार करूँगा उनसे विर्ष जीवन किसी का नहीं होता क्योंकि भविश्य के सपने बस अतीत के शुद्र अनुभवों से आते हैं मुक्त की सत्य की बोध की कलपनाई नहीं करी जा सकती और आप करोगे कलपना तो आप उनको बहुत चोटी चीज बना दोगे लोगों ने करी ये कलपना बैठे बैठे कर लेते हैं नित्रहीन व्यक्ति बैठे बैठे कलपना कर रहा है कि जब आँखें ठीक हो जाएंगी तब क्या होगा सुची कैसे करेगा कलपना क्या कलपना कर लेगा उसने न कभी प्रकाश देखा न रंग देखे वो कलपना करेगा भी तो क्या करेगा हम कर लेते हैं लेकिन हमने अपनी समझ में कृष्ण हों कि बुद्ध हों राम हों सत्य हों बोध हों मुक्ते हों शिव हों हमने सबका खाका खींच रखा है सबकी कुंडली हमारे भेजे में मौझूद है हम सबको जानते हैं हम कहते हैं ज्यादा पसंद नहीं आते हैं तुम नापसंद करते हो तुम जानते हो बिना जाने तुमने पसंद नापसंद सब कर डाला सब हम कर लेते हैं और पसंद नापसंद नहीं कर लेते हम उनसे लड़ भी लेते हैं जो हमसे विपरीत कलपना रखते हैं पता कुछ नहीं है लड़ लिए चलिए आपसे फिर पूछ लेता हम वही जिन से कॉलेजी वालों लगता है कहीं आप उसी कॉलेज के तो नहीं है पंदरा साल में आप यहां तक पहुँच गए लेकिन सवाल का उत्तर आपको नहीं मिला काका टूगा किनकी लोगों को पसंद है काका टूगा किस को पसंद है अरे हाथ खड़े कर दो कलपना कर के करो तो कलपना कर लो करो करो हाथ खड़े कर दो तो मान लीजे इधर जितने हैं समने हाथ खड़े कर दिये और काका टूगा किस को ना पसंद है और इधर जितने उन्होंने समने हाथ खड़े कर दिया हमें सक्त नापसंद है फिर यहां दंगा हो गया तीन चार के सर फोड़ दिये गए क्योंकि कुछ को काकाटुआ पसंद है कुछ को नापसंद है काकाटुआ है क्या वो हमें नहीं पता है पर हमें नहीं पसंद है तो नहीं तुमने कलपना करके ऐसे ली जब तुम जानती ही नहीं थे पर हम ऐसे ही हैं कलपना के घोड़े बे लगां कहीं भी जा रहे हैं सारी दुनिया अगर आपने क्या का बुद्धो जैसे हो जाएगी हाई जाने के नहीं होती है सो बार समझाया है मुक्ति का राग छोड़ो बंधनों की बातें करो आप कह रहे हैं कि आपने सुना है मुझको सुना होता तो पता होता खास तोर पर जब उपनिशद समागम या गीता समागम होता हूँ उसमें इतनी बार बोलता हूँ कि ये मुक्ती मुक्ती क्या करते रहते हो यथार्थ से आखें चार करो और यथार्थे मुक्ती नहीं है बंधन है ये तक बोला है कि उपनिशद सत्य का नहीं माया का प्रतिपादन करते हैं सत्य की वहाँ बहुत कम बात है बंधन की बात है हम निरलंब उपनिशद में थे महाप्रशन पूछा गया रिशी से बंधन क्या है मुक्ति क्या है मुक्ति क्या है इसका बड़े संग्षेप में कुछ शब्दों में उत्तर दे करके बाती रफा रफा कर दी रिशी महराज ने बंधन क्या है ये दर्जन श्लोक ले करके समझाया किसी बताने वाले की ये बताने में कभी रुची नहीं रही है कि मुक्ति क्या है कोई मुक्ति की बहुत बात करें तो समझे लो अनाडी है वो ऐसी चीज़ें इसके वारें कुछ बताया जाए नहीं सकता नहीं तो तुम कलपना करना शुरू कर दोगे बताने वालों कि हमेशा रुचे रही है आपको यह समझाने में कि बंधन क्या है ताकि आप बंधन से बचें क्योंकि बंधन ही आपका यथार्थ है आपको लड़ना बंधन से है बंधन से अगर लड़ लिये तो मुक्तित तो सुतह ही मिल जाएगी उसकी बात क्या करनी है बात बंधन की करनी है तो बुद्धो का विश्यो कैसा होगा उसकी कलपना की जरूरत नहीं है हमारा विश्यो कैसा है उसका यथार्थ जानिए उसकी जरूरत है वो कालपनिक विश्यो कैसा होगा जिसमें सब उची चेतना के होंगे इसकी क्या कलपना करोगे छोड़ो आज का विश्यो कैसा है जिस इसकी हकीकत से रूबरू होना जरूरी है और जब इसको आप जान लेंगे तो शायद वो साकार करना संभव हो पाए कौन हो उची चेतना का विश्व और मन की चाल देखिए देखिए आप उस आगे वाले की कलपना क्यों करना चाहते हो समझो बुलगभग वैसा ही प्रश्ण है जैसा आप दुकानदार से करते हो जो आप कहते हो माल देखाओ माल जब आपको माल देखाएगा तो आप क्या बोलोगे यह माल मुझे पसंद नही आया फिर आप काओ कि देखो ऐसा नहीं है कि हम मुक्त हो नहीं सकते थे मुक्त तो बहुत आसान सी चीज थी हमें उपलब्द थी हमें पसंद नहीं आई हम ठुकरा के आए है कैसे पसंद नहीं हमने मुक्ति की कलपना करी हमने करी हमने मुक्ति कलपना करी और मुक्ति वाले संसार का एक-एक कोना-कोना चपपा-चपपा हमने देखा हमने पूछाई ये बताओ समझाई दर आप ये सब कैसे चल रहा है यहापे हमने पूरा देखा और वो डील हमें कुछ ठीक नहीं लगी हमने गाई मुक्ति अगरा बेकार की बात हटाओ मन इसलिए मुक्ति कल्पना करना चाहता है, ताकि कल्पना कर ले, उस कल्पना में कुछ गंदगी खुदी निकाल ले, अपनी कल्पना करी, उस कल्पना में अपनी गंदगी निकाल ले, और फिर का ये मुक्ति वारा कोई ठीक बात नहीं है, तो हमारा जैसा चल रहा है, घर द हमारी खूब कल्पना करो और कल्पनाई करके उसको फिर रिजेक्ट कर दो अस्वीक्रत कर दो ठीक नहीं थी जा चल नहीं सकती मुक्ति को जानने के लिए मुक्त होना पड़ता है फस गए, फस गए, फस गए, फस गए मुक्ति ऐसी चीज नहीं है कि आपके दिमाग में कुछ सूचना जानकारी ग्यान डाल दिया जाएगा कि मुक्ति क्या है और आप जान जाओगे, अच्छा जान गए मुक्ति क्या है और मुक्तों का संसार कैसा होता है ये सिर्फ वही जान सकता है जो मुक्त है कलपना की बात नहीं है जानने की बात है जीने की बात है जो मुक्ति को जी रहा है सिर्फ वही मुक्ति को जान पाएगा मुँ चलाने से नहीं जान जाएगा कोई नायम आत्मा प्रोचन इन लभ्यो कोई प्रोचन दे रहा है मुक्ति के विशह में आपने सुन लिया तो उससे आप आत्मा को नहीं जान जाओगे ना प्रोचन करने से जान जाओगे ना प्रोचन सुनने से जान जाओगे जीओगे तो जानोगे और कल्पना गर-गर के नहीं जिया जाता है यथारत के धरातल पर ठोस कदम रखके जिया जाता है तो मैं आ रही है बार अहंकार सोचता है वो सरवग्य है महां आ गया निये महां आ गया निये कॉलेजों में जाओं तो आप लोग तो थोड़ा सा समय बदल गया है तो अपनी शद्धा से आते हैं सहयोग योगदान हो गयरा करकर के आते हैं पंदरा सार पहले कॉलेजों में जाओं तो वहां मैनेजमेंट उन्हें ऐसे भेडबक्री की तरह घेर घेर के भेजता था जाओ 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 कुछ बोलने आएं सुन लो तब यह नहीं था कि कोई कि तत्वग्य आ रहे हैं ज्यानी आ रहे हैं सुन लो तब उनको यह लगता था कि कोई आइटी आयम से कुछ बताने आएं तो अच्छा ही बता रहे होंगे सुन लो तो मैनेजमेंट उने इधर उदर से घेरे और भेजे और वो एक्तम ऐसे भागें जैसे जानवर भागने की कोशिश करता है पकड़ो तो उन्हें अंदर भी ले आदो तो खिड़की से कूट-कूट के भाग रहे हैं कुर्सियों के नीचे छुप रहे हैं दर्वाजा तोड़ दिया ये सब हुआ पड़ा है तो एक जगह थी जो विख्यात थी इसी के लिए कि यहां जब भी जाओ तो जबरदस्त भागते हैं उन्हें अगले दिन अकर पता चल जाए मैं आने वाला हूँ तो सुबह इसे ना कॉलेज हैं सारी क्लासेज मिस करने को तईयार हैं इनके सामने नी बैठेंगे तो फिर मैं ओचक धावा बोलता था था फ्लाइंग स्कॉर्ट बिना बताए या जिस क्लास वह बैठे हुए कुछ पढ़ने के लिए कोई है लैब चल रही उनकी कोई तो लैब में खुच जात करके लिए को पकड़ के लाया क्या क्यों भाग रहा है कि यह जाने दूंगा पहले बता भाग क्यो रहा है कि मैं कॉंसी बात अच्छी नहीं लगी वह अच्छी नहीं लगी प्लीज प्लीज बात तो बता दे कौंसी नहीं अच्छी लगती मैं का अच्छा बता किस सेशन में मैंने कौंसी बात बोली तुझे पसंद नहीं आई समझ नहीं क्या बता रहे है कुछ नहीं कुछ नहीं बता हुए जब तीन-चार बैन उसको पकड़ा पर मैं तो धौस दिखाई म थपड़ मार दूगा पता तो पता चला उसने आज तक मेरा कोई भी सेशन अटेंडी नहीं खरा था। उसने एक सेशन अटेंडी कर तो लोसं बाग क्यो रहा है। जब तुने कभी अटेंडी नहीं करा तो तुझे कैसे पता कि मैं गलट गंदी बाते बोलता हूँ तो नहीं क्या है आप क्या बोलोगा आप यही तो सब बोलोगे ना कि अच्छे काम करो बुरे काम मत करो जितने भी लोग आते हैं विज्डम के नाम पर यही सब आप बोलोगे तो तुझे कैसे पता मैं यह बोलूगा तो बोला नहीं हो तो पता है तो तुझे कैसे पता मैंने क्या बोला या मैं क्या बोलूँगा वो नहीं वो तो ऐसे ही होता है मुझे पता है 18-20 साल उसकी उमर रही होगी वो कुछ नहीं जानता वो एक बार एक मिनिट के लिए भी मेरे सामने आगर के नहीं बैटा कभी लेकिन उसको पहले से ही पता है कि मैं क्या बोलूँगा और मुझे बड़ी मेहनत करने पड़ी उसको ये समझाने में कि मैं वैसा कुछ नहीं बोलता जो तू सोच रहा है कि मैं बोलता हूँ और फिर यह होता भी था पहले भागते थे फिर पकड़ लो दो चार बार जो रस्ती बैठा लो फिर उनको रसाने लगता था फिर ऐसा होता था कि दो घंटे का समय होता था मेरे सेशन का तो दो घंटे तो जितने सब घेर के लाए जाते थे 200-400 सब बैठे होते थे फिर मैं कहता था जोड़ रहा हूँ जाओ और अब बस वो बैठे जिसको वागई बैठना है स्विच्छा से तो दो घंटे के बाद भी ऐसा होता था कि कभी 30-40-50 जने कभी और और ज्यादा था लोग रुख जाएं वो स्विच्छा से रुखते थे फिर उनके साथ और कई बार देर देर तक रात रात तक बार चलती थी तीन चार घंटे और तेर लेकिनों तभी होता था जब वो पहले बैठ ले सबसे ज्यादा वो तभी भागते थे जब उन्हें कुछ नहीं सुना है वो मूँ देके सब कुछ जानते हैं वो बिना बैठे ही जानता था कि मैं क्या बोलने वाला हूँ वो जान भी गया और उसने निर्ने भी कर लिया कि उसे नहीं सुनना है और भाग भी लिया रहा है तुझे कैसे पता इस प्रश्न का हम कोई उत्तर ही निदेना चाहते है epistemology source of knowledge तुम्हें कैसे पता इसका हमारे पास कोई जवाबी नहीं बस पता है और ले दे करके पता कैसे है क्या करा है कल्पना करिए किसी भी philosophical system में imagination is not a valid source of knowledge सर दुनिया का कोई भी दर्शन हो वो पहले साफ साफ बताता है कि ज्ञान किन सुरूतों को मारगों को माध्यमों को वैध माना जाएगा प्रमाणिकता किसकी है कौन से ज्ञान के सुरूत को हम प्रमाण रूप में सुईकार कर रहे हैं ये पहले मान लिया जाता है और मैं बता दूँ कल्पना कहीं भी प्रमानिक नहीं मानी जाती कोई दर्शन नहीं कहता कि कोई बात इसलिए सत्य है क्योंकि तुम उसकी कल्पना कर रहे हो न भारतिय न पाश्चात्य न आस्तिक न नास्तिक किसी दर्शन में कल्पना को ज्ञान का वैध सुरोत नहीं माना गया है एकदम ही नहीं पर हम बैठे बैठाए सब जान जाते हैं क्या करके ग्यान आ गया आगे बंद करी अगडम बगडम करा ग्यान आ गया कैसे आ गया क्या करके